जब देशी खेल की बात की जाती है तो सबसे पहले नाम आता है कवड़ी हाँ एक बात जरूर है कि क्रिकेट या दूसरे किसी खेल जैसी पापॉलर्टी कवड़ी को नहीं है या यू कहें कि कवड़ी खेलने वालों को उतना नाम या उतनी शोरत नहीं मिलती है लेकिन पिछले कुछ वर्सों से जब से शुरू हुई है प्रो कवड़ी लीग कवड़ी का नाम भी ठीक से लिया जाता है उसके लिए भी चार्म बढ़ रहा है लोगों के मन में एक तरीके का इंट्रेस्ट आ रहा है कवड़ी हलाकि हमारी बहुत पुराना खेल है भारती है बहुत पुराना खेल है लेकिन अब कुछ एक फैशन के दौर में भी कवड़ी को लिया जाने लगा है चुकि प्रो कवड़ी लीग यानि कि P.K.L. 2021 कुछी समय में होने वाले है तो हम अब आज ऐसे व्यक्ति से जुड़ रहे हैं जो कवड़ी के माहिर हैं कवड़ी सिखाते हैं, खुद बहुत बड़े कवड़ी के खिलाडी रहे हैं भारती कवड़ी टीम के कप्तान रहे हैं अर्धून यवाडी रहे हैं और साथ में हरियाना सरकार में जिप्टी स्पोर्स डिरेक्टर है और जो प्रो कभडी लीग है, उसकी प्रो कभडी लीग शुरू हने वाली है, तो बाथचीत हम प्रो कभडी लीग से ही करते हैं, क्या तैयारिया चल रही है? हमने एक balance और new young team select की है और हम उमीद करते हैं कि कुछ पिछले जो दो season में हम नहीं कर पाए और season 2, 3, 4, 5 में जो हमने कमाल किया कुछ ऐसा ही करने का परियास कर रहे हैं और हमने एक balance और young team हमने select किया अच्छा राम महर जी चुकि प्रो कवड़ी लिग की बात चल रही है तो मैं समझना चाहूंगा कि प्रो कवड़ी लिग जब से शुरू हुई है कवड़ी को लेकर देश के लोगों के बीच में या बाहर के देशों के बीच में किस तहुचे की चीजें बढ़ती भी दिख रहे हैं मैं ये मानता हूँ जब से प्रो कवड़ी स्टार्ट हुई है season first से और season अभी 8 आने वाड़ा है 8 season स्टार्ट होने वाड़ा है और कबड़ी मैं ये कहूंगा इसमें भी कोई अचरज नहीं कि जमीन से आश्मान पर आ लिए इतना डिफ्रेंस आ गया है जो लोग मैं ये कहूंगा जो फैंस और जो पब्लिक जो कबड़ी लवर कहूं या दूसरे जो खिलाडी दूसरे खेलों के लवर वो अब सब परसंट जाते थे और कहीं किसी बीसमें जाते थे तो इतना वो नहीं आज लेकर ब्लस के लिए तो हर खिलाडी अंशास का नाम स्कूल या मैं कि काौलेज्ा आय से बता सकते हैं कि लिए फूलानीम टीम का वो पलियर है वो कोच रहा है तो भर दी में ये कहूंगा कि कबड़ी ने बहुत सफर देंगिया है और मुझे है कि और कवड़ी आगे आएगी ऐसा मुझे कर रहा है बिल्कुर ठीकर आप मेरा जी चुकि कोई भी बच्चा कमसकम भारत का कोई भी बच्चा विशेश करके जो हमारा उत्तर भारत का छेत्र है उसमें कवड़ी का नाम तो हर बच्चा जानता है और जो एक लाइन कही जाती थी छलकवड़ी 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 वो तो लगबब सभी लोगों ने सुना और कहा है लेकिन कबड़ी का जो एक रोमांच है या जो उसके प्रती आकरशन है या जो कहा जाए कि कबड़ी की जो इस्थिती है वो अंतराष्ट्री राष्ट्री अस्तर पर उस तरीके की नहीं रही लेकिन जैसे आपने बताया कि PKL के कारण जमीन से आसमान तक का सफर कबड़ी ने कैसे खेला जा रहा है जी रामेर जी एको मैं ये मानता हूं कि जब सीजन फर्स तराट हुआ तो जो कबड़ी खिलारी है जी कबड़ी लवर है और जो कोचीज है फैडरेशन है जितने भी लोग कबड़ी से जुड़े हुए है या जो आम जनता है कभी किसी ने ऐसा सोचा कि कबड़ी इस मुकाम पर पहुचेगी लेकिन जो स्टार स्पोर्ट्स है जिसने कबड़ी फैडरेशन और स्टार स्पोर्ट्स मसाल गूरूप इनोंने मिलके जैसे जिब कबड़ी को स्टार्ट किया तो साइद उनको भी नहीं पता था कि कबड़ी लोगों के दिलो दिमा इस कदर से चा जाएगी, कि लोग देखते हैं, वो भी कबड़ी के पीछे बागेगी, उनों के तरी को खिलाडी को जैसे दो या तीन गंटे में एक फिल्म हम देखते हैं, उसी दोरान हम जब CRT में खेलती हैं, दो मैच होते हैं, तो 14, 28, 30 खिलाडियों का अलग-अलग स्कील, किसी का जंप, किसी का दूपकी, किसी का टोटच, किसी का बैक किक, किसी का थरो, किसी का फुस, बिल्लब एक अलग सा जो है न, और जिस तरीके से उन्होंने सेट अप किया, तो उसमें एक इतना इंट्रेस्ट बढ़ गया, क्यो जितना कबड़ी चलिए, तो इस स्टार स्पोर्ट्स को देता हूं, क्योंकि उन्होंने इस तरीके से इसको डवलब किया, इस तरीके से स्टार्ट किया, लोगों के दिलो दिमाख में बैठाया, कि खिलाड़ी भी और पब्लिक भी कबड़ी के पीछे बागने लगी, यह उ इंडियन टीमें कैप्टन रहे हैं, जिर्ब हम इंडियन टीमें कैप्टन, हमने भी निसोचा था कि कबड़ी उस लेवल पर जाएगी, तो बड़ी, क्या बाद, राम मेहर जी चुकि कबड़ी अपने आप में काफी लोगप्री है, स्कुलुक के अस्तर पे बहुत खेली ज काबले, क्या लगता है आपको कबड़ी में कितना परिवर्तन आया है, मैं यह कहूंगा, परिवर्तन तो बहुत, यह कहेंगे कि 90 और 10 का डिफरेंस भी हो, कितना भी है, सबसे बढ़ाती है, जाकि पहले मेटी पे खेली जाती थी, और उसके बाद 2002 ACN गेम जब हुए, जब बदलाओ जो है, यह आया कि खिलाडी जो दूसरे कंट्रियों के खिलाडी हैं, उनके साथ भी जैसे हमारे कंट्रियों के खेलते हैं, बहुत रियर होते थे, उसी में खेलते थे, आज 5-6 महीने का पील्ड है, तो उसमें सभी कंट्रियों के जो बड़े-बड़े खिलाडी ह जो इरान है, कोरिया है, बंड़ादेश है, पाकिस्तान, जापान, जो भी खिलाड़ी, मलेसिय, वो सभी साथ में रहते हैं, तो हमारे खिलाड़ीों की स्किल भी उन्होंने पकड़ी, इसे मैं एक माइनम यह कुगा कि इंडिया को मुक्सान भी हुआ, क्योंकि हमारे जो स्कि स्किल थी, हमारी वो थी, तो उन्होंने वो चुराई भी, लेकिन कबड़ी, कबड़ी बड़ा हुआ, क्योंकि कबड़ी इसलिए भी एक मैतोपून खेल बन गया, ये साइद बहुत जो विद्वान हैं, और जो कबड़ी से जुड़े हुए लोग हैं, वो जाते हैं, कि एक यादगार लंबा, जीवन भर, जब तक हम रहेंगे, वो दोराते रहेंगे, क्योंकि 1990 ASEAN गेम में, आज तो ओलम्पिक में हमारे इतने मैडल आने लगे, नहीं तो 1990 में सिर्फ इंदूस्तान का एक ही मैडल था, कबड़ी देश के लिए भी, देश के लिए भी इसलिए मैं तो पुर्ण हो गया, कि किसी भी देश में, जब ASEAN गेम कोंवेल्थ या ओलम्पिक होता है, अगर इंडिया का खिलारी है, या बंगला देश का खिलारी है, या स्रेलंका खिलारी है, अगर उस देश की खिलारी, अगर वहाँ चैंपियन बनता है, गोल्ड मेडल लेता है, तो उस देश की दुन तभी बजाई जाती है, उस देश का जंडा तभी फेरा जाता है, कबड़ी कैसा है, सन 1990 एस इन गेम में पहली बार इंक्लूड होई, और पहली बार इस देश की लाज बचाई है, कबड़ी इस मास्क है जरूरी, तो इस प्रोटोकाल को कैसे फालो करेंगे, कबड़ी लिंक के दौरान, देखो, अभी इसके लिए भी तैयारियां कर रहे हैं, जी, भी कोचिंग कैम्प होंगे, सब खिलाडी जाएंगे, जी, और जहां लीग होगा, या जहां कोचिंग कैम्प लगेंग तो बायो बबल होगा, बायो बबल होगा, कि उस होटल में कोई जाएगा नी, कोई आएगा नी, और जाएंगे तो स्टार्टिंग के सेवन डेज गॉन टाइन होगा, फिर उसके बाद कोचिंग कैम्प स्टार्ट होंगे, फिर जब लीग स्टार्ट होगा, तो एक से दो व तरीक्य की तैयारियां जल रही हैं, वो तरिम्हें रहेंगे. तो कवीट की महमारी है, उसका पूरा ख्याल रखा जाएगा और उसी कीया होँए, उसी घियारियां होगे, उसी घौकी तैयारीया होँगी, उसी हizarफ से लिउग होगा. तिन तीन बार लगातार चैंपिन बनती है तो उसके जो फैंस होते हैं उसके जो मालिक है टीम के जो सीउ हैं जो भी उससे जो जुड़े होते हैं उनकी एक उवीद होती है उनका एपुल होता है की champion बनना और जो team last में रहती है तो उसका और है ताएं कि qualify करे हम ये करें जो team लगातार थीन बार champion rally तो उसकी जो हमारे जो team owner है या जो हमारे fans है सबी जो जुड़े हुए है तो उनकी भूख जो और प्यास जो हैना हम उस चीज पर खरया उतरें, उसी साब से हमने एक टीम तयार की है, कुछ एक्स्पिरिंस प्लेयर भी लिए हैं, कुछ नए प्लेयर भी लिए हैं, और सब मिल जूलके एक अच्छी टीम, बैलेंस टीम, हम फीड करेंगे। नहीं हमारे छात्र छात्राएं हैं, उनके वीच में कवड़ी की पॉपलर्टी, वो कवड़ी की तरफ किस तरह के से अट्रेक्ट हो, इसको लेके भी कुछ आप संदेश जरूर दें, क्यूकि आप कवड़ी एक तरीके से आप कवड़ी के परियाये हैं, और कवड़ी को आप तो आपका संदेश जरूरी है, जी रांदेहर जी. किसी खिर्कments की एक तरह को किर्केट में होका नहीं मिलता, तो वह अपना किर्केट से भी ज्यादा नाम कमाए, मेरी यही उन्से और कवड़ी को जीए, कवड़ी को देखे और कवड़ी में आज वो चीज है, कि हम, हम नहीं मतलब, जब हम खेलते पता नहीं था, आज एक ख प्रदेश की सरकार है किस तरीके से गंभीर है किस तरीके से प्रवसाहन कर रही है कुछ इसको देखते हुए आप जो कुछ कहना चाहें सरकार वो प्रदेश सरकारों से वह भी जरूर कहें प्रदेश सरकार है या देश की सरकार है इसमें कोई दोरायनी वो भी कबड़ी को एक आच्छी नजर से देख रहे हैं और वो भी यह चाह रहे हैं कि कबड़ी जितना उससे भी आगे जाए और कबड़ी के फैसिलेटी खिलाडियों को चाहिए वो मैट हो वो कोचिंग कैम्प हो वो डाइट हो हमने अभी हएलो इंडिया को मैंबर हूं अर्याने की तरफ से और हभी हमने खेलो इंडिया स्टेट करवाए था तो हमारे जो डारेक्टर हैं वो खुद देखके स्पोर्समें रहे है पंकज नहीं जी तो वो यह चाहते हैं कि किसी खिलाडी को और हमारे ज रिकोर्ड ओल्डर हैं तो वो भी अचारे हैं अभी जैसे ये ओलंपिक हुए तो सभी खिलाडियों को तैयारी के लिए पहले पांच-पांच लाग रुपे दे दिये अगर ये कमी है कि ये तैयारी हो जाती गोर्मेंट जब 6 करोड रुपे गोल्ड मेडल के लिए देती है और उसको 15-20-30 करोड रुपे तक उसको मिलते हैं तो गोर्मेंट तो हर खिलाडी से चयार कदम आगे है मैं तो ये कहुँगा अब खिलाडी के लिए उसको एक करोड लेना है उसको 50 लाग रुपे लेने है इसको या पार्टिस्पेट करने के लिए उसको 20 लाग रुपे लेने 15 लाग रुपे लेने है या उसको गोल्ड मेडल लेके 6 करोड रुपे लेने है सरकार 6 क्रोड के लिए तयार है अब वो खिलाड़े के उपर निर पर है वाँ क्या बात है जी उसको कलास वन अफसर की नोकरी दे रही है विल्कुल ठीक है राम मेया जी जैसा कि लग रहा है मुझे की कवड़ी को लेकर सरकारों की तरफ से की जाने वाली या खेल के परती सरक सरकारों की जो भावना है जो प्रयास है वो सारे लग रहा है कि साकारात्म दिशा में चल रहे हैं और आप संतुष्ट है निश्ची तुरुप से सरकार चाहती है कि खेलों में देश का नाम हो और हमें उमीद है कि कवड़ी अब तमाम खेलों से होते हुए उलम्पिक भी ज कामनाई देते हैं और मज़ा आएगा जब पीकल शुरू होगा देखते हैं कि क्या होता है और आपने हमसे बातचीत की बहुत सारी जानकारियां दी नमस्कार